हेलो बच्चों, welcome to our YouTube channel. तो आज हम करेंगे स्टैंडर्ड 7th मैथमेटिक्स का चैप्टर नंबर 8, जिसका नाम है Algebraic Expressions and Operations on Them. हमने इसके प्रैक्टिस सेट 32, 33, 34, 35 ऑलरेडी कर लिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं तो यहाँ पे राइट साइड में कॉर्नर में ऊपर लिंक आएगा, जिसमें जाके आप वो चार प्रैक्टिस सेट खत्म कर सकते हैं। वो प्लेलिस्ट में आपको लाइन वाइज 7 स्टैंडर्ड के सारे प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। आज हम करेंगे Practice Set 36, जो एक बहुत ही ईजी प्रैक्टिस सेट है, लेकिन स्टैंडर्ड 8, 9, 10 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस सेट है। चलो शुरू करते हैं। इसका फर्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, simplify three x minus eleven y minus seventeen x plus thirteen y and you have to choose the right answer. इसमें चार ऑप्शंस दिए हैं नीचे, चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो ये क्वेश्चन दिया गया three x minus eleven y minus seventeen x plus thirteen y. तो ब्रैकेट जब खोलेंगे तो ये वाला ब्रैकेट तो ऐसे ही आ जाएगा three x minus eleven y. अब जब ये माइनस अंदर जाएगा, 17 का साइन क्या है, 17 के आगे कुछ नहीं है, मतलब प्लस, माइनस इंटू प्लस क्या होता है, दोनों अलग अलग साइन है ना, माइनस इंटू प्लस, तो माइनस इंटू प्लस हो जाएगा माइनस, तो आपको यहाँ पे मिलेगा माइनस सेवनटीन एक्स। फिर इसका काम तो हो गया। अब इधर ये माइनस जब यहाँ पे जाएगा, देखो ब्रैकेट खुलेगा तो ये माइनस दोनों को मिलेगा, इसको भी एंड इसको भी। सेवनटीन एक्स आपने ऑलरेडी सॉल्व कर लिया। अब माइनस जब इसको मिलेगा, इसका साइन क्या है, प्लस, माइनस इंटू प्लस, अलग अलग साइन है ना, एक जगह माइनस एक जगह प्लस, जब भी अलग अलग साइन एक दूसरे से मल्टीप्लाई होगा तो आंसर आएगा माइनस, तो इधर आएगा माइनस थर्टीन वाई। ठीक है, अब इसके नीचे जाएंगे, यहाँ देखो इसमें x है, इसमें x है, इसलिए हम लोग इन दोनों को साथ में लिखेंगे, इसको और इसको, तो आएगा हम लोगों को three x minus seventeen x. फिर ये देखो इसमें y है, इसमें y है, तो इन दोनों को भी हम लोग साथ में लिखेंगे, minus eleven y minus thirteen y, तो हम लोगों को मिलेगा minus eleven y minus thirteen y. अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, हम लोग इसको Simplify करेंगे। Three x minus seventeen x कैसे चालू करने का है इसको, देखो 3 चॉकलेट्स में से 17 चॉकलेट्स निकालने, निकाल सकते हैं क्या? नहीं निकाल सकते, तो 3 माइनस सेवनटीन करो, फिर जो आंसर आया उसके साथ x डाल देना। 3 माइनस सेवनटीन कैसे करते हैं, बड़ा नंबर माइनस छोटा नंबर करो, 17 माइनस 3 कितना होता है, 14। फिर यहाँ पे बड़े नंबर का साइन क्या है, माइनस, तो आंसर आएगा माइनस फोर्टीन। ठीक है, तो यहाँ पे मैं लिखूंगा माइनस फोर्टीन, लेकिन इसके साथ x है, अकेला नंबर थोड़ी ना था, खाली 3 माइनस सेवनटीन होता ना ऐसे तो आंसर सीधा माइनस फोर्टीन आता, लेकिन साथ में x है तो यहाँ पे भी साथ में x आएगा।
ओके, अब यहाँ देखो minus eleven y minus thirteen y, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? Minus eleven y minus thirteen y, दोनों नेगेटिव है, दोनों नेगेटिव मतलब दोनों का साइन सेम, तो दोनों को ऐड कर देने का। इलेवन प्लस थर्टीन कितना होता है? इलेवन प्लस थर्टीन होता है ट्वेंटी फोर, तो दोनों को ऐड किया तो आया ट्वेंटी फोर। अब बड़े नंबर का साइन क्या है? माइनस थर्टीन, देखो तो ये माइनस ट्वेंटी फोर हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर आएगा माइनस ट्वेंटी फोर, लेकिन अकेला थोड़ी ना था, वाई था ना साथ में, तो इसका आंसर आएगा माइनस ट्वेंटी फोर वाई। है ऐसा ऑप्शन देखो कहीं पे दिख रहा है क्या? नहीं दिख रहा ना, ऐसा लग रहा है हमने कुछ गलत किया है। लेकिन आप देखेंगे तो आप लोग इसमें से कुछ कॉमन निकाल सकते हो। फोर्टीन को लिख सकते हो two multiplied by seven, twenty four को लिख सकते हो two multiplied by twelve, okay. फिर टू को कॉमन ले सकते हो, तो क्या बचेगा? देखो आप इसको ऐसे कर सकते हो, माइनस फोर्टीन को लिख दिया two multiplied by seven x minus ये ट्वेंटी फोर को लिखा two multiplied by twelve, y ऐसे का ऐसा। अब देखो यहाँ पे भी माइनस टू है, यहाँ पे भी माइनस टू है, तो कॉमन ले लेंगे माइनस टू, तो यहाँ अंदर क्या बचेगा? सिर्फ सेवन एक्स। अब आपने ये माइनस टू को साथ में ले लिया तो क्या बचेगा? ट्वेल्व का साइन प्लस है ना, तो यहाँ बचेगा प्लस ट्वेल्व वाई, ठीक है। तो ऑप्शन दिख रहा है ये वाला, ये है फोर्थ ऑप्शन। तो ये वाले क्वेश्चन का आंसर है फोर। हमको जो ये आंसर आया था ना बच्चों, वो था ही नहीं ऑप्शन में। यहाँ पे fourteen x minus fifty four y जानबूझ कर दिया ताकि आपको लगे अरे मैंने गलती से ट्वेंटी फोर किया, आंसर तो यही होगा, इसको मार्क कर देता हूँ। बिल्कुल गलत होगा। इसको आप Simplify करेंगे और ज़्यादा तो आपको ये वाला ऑप्शन मिलता है, ठीक है। वीडियो पॉज करके चेक करो एक बार। नेगेटिव नंबर्स का सब्ट्रैक्शन, एडिशन सब बहुत ईजी होना चाहिए अभी आपके लिए। नहीं आता है तो सिक्स स्टैंडर्ड के वीडियोस देखो जो मैंने सिखाए हैं एडिशन सब्ट्रैक्शन के इंटीजर्स में। ओके, नेक्स्ट करते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, the product of twenty three x square y cube z and minus fifteen x cube y z square is. Product मतलब मल्टीप्लिकेशन, मतलब इसका और इसका मल्टीप्लिकेशन कितना आ रहा है वो पूछ रहा है। कैसे आएगा वो, ये पूछा है। सबसे पहले साइन का देखते हैं। देखो यहाँ पे ये नंबर को साइन नहीं दिया है, साइन नहीं दिया मतलब उसका साइन क्या है, प्लस। अब देखो प्लस मल्टीप्लाइड बाय माइनस, अलग अलग साइन मल्टीप्लाई हो। देखो जब भी अलग अलग साइन मल्टीप्लाई होता है तो आंसर हमेशा माइनस आता है। कैसे, देखो प्लस मल्टीप्लाइड बाय माइनस किया तो आंसर आएगा minus, minus multiplied by plus किया, देखो अलग अलग साइन मल्टीप्लाई हुआ फिर से माइनस, प्लस इंटू प्लस हुआ सेम साइन मल्टीप्लाई हुआ तो answer plus, minus into minus हुआ फिर से सेम साइन मल्टीप्लाई हुआ तो आंसर आएगा प्लस।
सेम आया मल्टीप्लिकेशन तो प्लस, अलग अलग आया, देखो अलग अलग है ये, तो आंसर हमेशा माइनस होगा। ठीक है, तो यहाँ पे प्लस इंटू माइनस आपको मिल जाएगा माइनस, फिर ट्वेंटी थ्री इंटू फिफ्टीन, वो आप यहाँ पे रफ वर्क में चेक कर सकते हैं। ट्वेंटी थ्री इंटू फिफ्टीन कितना होगा, फिफ्टीन थ्री ज़ार फोर्टी फाइव, फोर ऊपर, फिफ्टीन टू ज़ार थर्टी, थर्टी प्लस फोर थर्टी फोर, तो आपको मिल जाएगा थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव। देखो थ्री हंड्रेड एंड फोर्टी फाइव आ गया, तो इधर तो समझ गया कि थर्ड और फोर्थ तो आंसर है ही नहीं, है ना। तो अगर गलत भी मार्क करना है, सपोज इसके आगे नहीं आता तो फर्स्ट या सेकंड आना चाहिए, थर्ड या फोर्थ तो आ ही नहीं सकता। ठीक है, सीधा ये वाले नंबर से पता चल गया। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर के साथ एक्स क्यूब मल्टीप्लाई हो रहा है, फिर वाई क्यूब के साथ वाई मल्टीप्लाई हो रहा है, एंड जेड के साथ जेड स्क्वायर। मैं हमेशा जेड ऐसे लिखता हूँ ताकि टू जैसा ना लगे, आपको ऐसा ही लिखना है जेड तो लिख लो, लेकिन टेंशन होता है कि टू जैसा दिखेगा। तो ये जेड वाला टर्म जेड से मल्टीप्लाई होगा, तो जेड इंटू जेड स्क्वायर। आया समझ में? चाहिए तो आप लोग एक और स्टेप लिख सकते हो यहाँ पे, इसके पहले आप लोग को अगर चाहिए तो एक स्टेप बता दो यहाँ पे, क्या बता सकते हो, देखो equal to plus twenty three multiplied by minus fifteen, ठीक है, ये एक हो गया, एंड क्या बचा है, x square y cube z, ये वाला मल्टीप्लाइड बाय ये x cube y z square. Okay, अगर आपको चाहिए तो आप लोग ये स्टेप बता सकते हो, नहीं बताना है तो मत बताना। फिर मैंने क्या किया, ये दोनों को मल्टीप्लाई किया तो माइनस थ्री फोर्टी फाइव आया। फिर यहाँ पे ये मल्टीप्लाई कैसे होंगे, एक्स वाला टर्म एक्स से मल्टीप्लाई, वाई वाला टर्म वाई से मल्टीप्लाई, जेड वाला टर्म जेड से multiply. Minus three forty five intact रहेगा। अभी आपको यहाँ पे ही देख के समझ रहा है, देखो यहाँ पे प्लस थ्री फोर्टी फाइव है, यहाँ पे माइनस थ्री फोर्टी फाइव है, तो आंसर तो यही आने वाला है फर्स्ट, खुद सॉल्व करने की ज़रूरत नहीं है ये सब, लेकिन फिर भी हम लोग करेंगे तो क्या आएगा, minus three hundred and forty five x, यहाँ पे देखो इधर टू है, यहाँ पे थ्री, जब मल्टीप्लाई होंगे बेस सेम है, देखो अगर बेस सेम है तो इंडेक्स ऐड हो जाएंगे ना मल्टीप्लाई होगा तो, तो ऊपर आ जाएगा two plus three which is five. ये क्या आ जाएगा, मल्टीप्लाई साइन डालने की जरूरत नहीं है अभी, वाई क्यूब इंटू वाई, खाली वाई मतलब ऊपर वन, खाली वाई मतलब ऊपर वन आ जाएगा ना, तो y cube multiplied by y, base same है दोनों का तो इंडेक्स ऐड हो जाएगा थ्री प्लस वन फोर, तो आपको मिलेगा y raise to four. Similarly z into z square, खाली z का कोई इंडेक्स नहीं मतलब वन, बेस सेम है z z, तो इंडेक्स ऐड हो जाएगा वन प्लस टू थ्री, तो आ जाएगा z वन प्लस टू कितना है थ्री। देखो आपको क्या मिला, x five y four z three या z cube minus three forty five, तो आपका आंसर आ गया फर्स्ट वाला।
बहुत सिंपल है, दो तीन बार ये सम करोगे या देखोगे ना तो इजी लगने लगेगा, ठीक है। इसमें हम लोग ने इंडाइसेस के रूल यूज किए हैं, बेस सेम है तो इंडेक्स ऐड हो जाएंगे जब मल्टीप्लिकेशन होगा तो। ओके, आ गया समझ में? तो Practice Set 36 का Question 1 हो गया एंड Question 2 हो गया। अब हम करेंगे Question 3, solve the following equations. Question 3 सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से ये सारे क्वेश्चंस पे ध्यान देना ताकि इसमें आपका कोई डाउट ही ना हो, एकदम कॉन्सेप्चुअली क्लियर हो जाए। आगे जाके हम लोग वर्ड प्रॉब्लम्स करेंगे तो एकदम पपलू लगेगा आपको, लेकिन उसके लिए ये बहुत ही अच्छे से समझ में आना चाहिए। तो जो जो मैं रूल सिखा रहा हूँ वो अच्छे से देख लेना। तो यहाँ पे थर्ड का क्वेश्चन क्या है, solve the following equation and first दिया है फोर एक्स प्लस हाफ या one upon two is equal to nine upon two. अब यहाँ पे आपको सॉल्व करना है, सॉल्व मतलब एक्स का वैल्यू निकालना है। तो जब भी आपको एक्स का वैल्यू निकालना है तो एक्स को अकेला करना पड़ेगा, मतलब ये टर्म को यहाँ पे अकेला करना पड़ेगा, तो प्लस वन बाई टू को यहाँ से भगाना पड़ेगा। भगाना मतलब ऐसे नहीं कि कैंसिल कर दिया, भगाना मतलब उसको इक्वल टू के उस तरफ भेजना पड़ेगा। लेकिन ऐसे ही आप किसी को भी इक्वल टू के उस तरफ नहीं भेज सकते, आपको पेनल्टी देना पड़ता है, फाइन भरना पड़ता है, ठीक है। नुकसान होगा ना तो फाइन भरना पड़ता है। क्या होगा, जो यहाँ पे प्लस है वहां जाके क्या हो जाएगा, माइनस, ठीक है। अगर ये यहाँ पे माइनस होता तो इक्वल टू को क्रॉस करने के बाद वो प्लस बन जाता। ये करना ही पड़ेगा, अगर इक्वल टू का ब्रिज उसको क्रॉस करना है तो उसकी साइन ऑपोजिट हो जाएगी, तो प्लस है तो माइनस हो जाएगी, माइनस है तो प्लस हो जाएगी। तो यहाँ पे ये फोर एक्स ऐसे का ऐसा आएगा, इक्वल टू क्या हो जाएगा, नाइन अपॉन टू, ये जो प्लस है वहां जाके माइनस हो जाएगा, तो मुझे मिलेगा माइनस वन अपॉन टू, ठीक है। अब ये फोर एक्स की वैल्यू है, लेकिन यहाँ पे हम लोग सॉल्व कर सकते हैं ना, देखो दोनों का डिनोमिनेटर सेम है, तो मैं नेक्स्ट स्टेप में क्या कर सकता हूँ, डिनोमिनेटर एक बार लिख सकता हूँ और ऊपर क्या आ जाएगा, nine minus one, nine minus one क्या होता है, एट, एट अपॉन टू हो गया। ये किसका वैल्यू है, ये फोर एक्स का। अब ये एट अपॉन टू को भी आप कैंसिल कर सकते हो, क्या आएगा कैंसिल करके, देखो दोनों टू के टेबल में जाते हैं ना, तो मैं बोल सकता हूँ टू वन ज़ार यानी हो जाएगा टू फोर ज़ार, ठीक है। तो क्या मिल जाएगा, therefore four x is equal to four upon one क्या होता है, फोर। अब मुझे सिर्फ एक्स का वैल्यू चाहिए, सॉल्व करने बोला है ना, तो ये फोर को भी यहाँ से भगाना पड़ेगा, ऐसे नहीं कर सकते। ये फोर यहाँ पे एक्स के साथ क्या हो रहा है, मल्टीप्लाई हो रहा है ना, फोर एक्स मतलब फोर मल्टीप्लाइड बाय एक्स। जैसे ही वो इक्वल टू को क्रॉस करेगा वो डिवाइड बनेगा, तो इक्वल टू को क्रॉस करेगा ना, अगर प्लस है तो माइनस बन जाएगा, माइनस है तो प्लस बन जाएगा, मल्टीप्लिकेशन है तो डिवाइड बन जाएगा, एंड डिवाइड है तो मल्टीप्लिकेशन बन जाएगा।
ये रूल होता है, ऑपोजिट साइन हो जाएगा। तो ये फोर को वहाँ भेजना है तो ये डिवाइड हो जाएगा, तो ये फोर ऐसे ही रहेगा। मतलब कैसे, four x equal to four है, ठीक है। अगर मुझे ये वाला फोर यहाँ से हटाना है और वहाँ भेजना है तो इसको हटाया तो ये बेचारा वहाँ जाके नीचे आएगा। अब कट करो इसको, फोर वन ज़ार फोर वन ज़ार, वन अपॉन वन क्या होता है, वन अपॉन वन होता है वन, वन डिवाइड बाय वन ना, तो x का वैल्यू आपको मिल गया वन। ओके, सिंपल था ना। तो ये इक्वेशन हमने सॉल्व किया x के लिए। वीडियो पॉज करो, अच्छे से देखो, बहुत ही बेसिक रूल्स है। इक्वल टू क्रॉस करने वाला रूल्स याद रखना है। अगर इक्वल टू के उस पार प्लस गया तो माइनस बन जाएगा, माइनस गया तो प्लस बन जाएगा, मल्टीप्लिकेशन गया तो डिवाइड बन जाएगा, डिवाइड गया तो मल्टीप्लिकेशन बन जाएगा। बस इतना ही रूल है। ओके, चलो एक और करते हैं। यहाँ पे दिया है ten equal to two y plus five. Solve करने बोला मतलब देखो टेन तो दिया है, फाइव दिया है, ये y है ना, उसका वैल्यू निकालना है आपको। अगर y का वैल्यू चाहिए तो पहले यहाँ पे इसको अकेला करना पड़ेगा, फाइव को वहाँ भेज देंगे। यहाँ फाइव क्या है, प्लस, तो वहाँ जाके क्या हो जाएगा, माइनस। तो क्या मिलेगा नेक्स्ट स्टेप, देयरफॉर टेन, ये माइनस फाइव यहाँ पे आएगा। कहाँ से आया माइनस फाइव, ये प्लस फाइव को इस तरफ लेके आया इक्वल टू के, इक्वल टू यहाँ पे बचा सिर्फ टू वाई। टेन माइनस फाइव क्या होता है, टेन माइनस फाइव होता है five equal to two y. अभी आपको y का वैल्यू चाहिए, कैसे निकालेंगे? मैंने प्रीवियस समय आपको बोला ना, अगर मल्टीप्लाई हो रहा है टू वाई मतलब क्या, टू मल्टीप्लाइड बाय वाई, अगर मल्टीप्लाई हो रहा है तो उस तरफ जाके डिवाइड हो जाएगा। या फिर आपके पास एक और ऑप्शन है, आपको ये टू हटाना है ना, तो दोनों तरफ टू से डिवाइड कर दोगे तो यहाँ पे टू और टू कैंसिल हो जाएगा और क्या बचेगा सिर्फ वाई, तो वो भी कर सकते हैं। दोनों तरफ टू से डिवाइड करना है। चलो मैं दोनों मेथड से आपको बता रहा हूँ। पहले मैं नॉर्मल मेथड से बता रहा हूँ। ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहाँ जाके डिवाइड हो जाएगा, फाइव ऐसे का ऐसा, टू नीचे आएगा डिवाइड होके इक्वल टू वाई। तो वाई का वैल्यू क्या आ गया, वाई का वैल्यू आ गया फाइव अपॉन टू। ठीक है, ये हो गया मेथड वन। अब मेथड टू में देखो, ये स्टेप के बाद दोनों मेथड नहीं करना, ये आपको बता रहा हूँ कि मेथड टू से कैसे आएगा, सेम ही आएगा। ये है ना अपना question, five equal to two y ऐसा आया था ना। तो इसके बाद आपके पास ऑप्शन है कि सेम चीज़ फिर से कॉपी करो और दोनों तरफ y के आगे क्या है, टू ना, आपको टू नहीं चाहिए तो दोनों तरफ आप टू से डिवाइड कर दो। जब मैं यहाँ पे टू ला ले लूँगा ना इधर, तो कटो के क्या मिलेगा, टू वन ज़ार टू वन ज़ार, देयरफॉर यहाँ बचा फाइव अपॉन टू और लेफ्ट साइड में राइट साइड में क्या आ गया, वन इंटू वाई ना। देखो वन अपॉन वन क्या होता है, one, one multiplied by y, y आएगा ना, तो y का वैल्यू आ जाएगा फाइव अपॉन टू।
अभी आपको दोनों मेथड से सेम आंसर आ रहा है, आपकी मर्जी है कि आपको कौन सा मेथड करना है। ये वाले मेथड में क्या किया मैंने, मेथड वन में डायरेक्टली ये y के बाजू में टू था उसको वहाँ पे नीचे भेज दिया। मेथड टू में क्या किया, दोनों तरफ टू से डिवाइड किया तो भी सेम आंसर आएगा। ओके, वीडियो पॉज करके समझ लो एक बार, खुद की नोटबुक में करना है सॉल्व। डन। थर्ड क्वेश्चन करते हैं। थर्ड क्वेश्चन दिया है five m minus four is equal to one. आपको सॉल्व करना है, मतलब आपको m की वैल्यू निकालनी है। तो पहले फाइव एम को एक साथ रखते हैं, ये माइनस फोर को उधर भेज देते हैं, तो क्या हो जाएगा, आपको मिलेगा five m is equal to one. ये माइनस फोर है, इक्वल टू को क्रॉस करेगा तो उसका साइन क्या हो जाएगा, प्लस फोर। इधर माइनस फोर था, इक्वल टू को क्रॉस करके गया तो उसकी ज़िंदगी बदल गई, वो प्लस फोर बन गया। अब मुझे बताओ वन प्लस फोर क्या होता है, five m equal to one plus four आ जाएगा फाइव। अब मुझे m की वैल्यू चाहिए, मतलब मुझे फाइव को यहाँ से भगाना है। कैसे भगाऊँ, यहाँ पे फाइव एम मतलब फाइव मल्टीप्लाइड बाय एम होता है ना हमेशा, तो ये यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है तो वहाँ जाके डिवाइड होगा, तो क्या मिलेगा, यहाँ पे बचेगा सिर्फ m और यहाँ पे फाइव तो था ही, और नीचे एक नया फाइव आएगा। ये वाला फाइव ये वाला फाइव ही है, लेकिन ये जो फाइव है यहाँ पे नीचे आ रहा है। देखो फाइव अपॉन फाइव क्या होता है, कट करके देखो, five one jar five one jar, therefore one upon one क्या आएगा, वन। तो m इक्वल टू वन आ गया आपको वैल्यू, है ना सिंपल। तीन चार लाइन में क्वेश्चन खत्म हो गया, आया समझ में? तो आज हम लोग ने Practice Set 36 के Lecture 1 में फर्स्ट सेकंड तो किया ही, थर्ड का भी first second and third solve कर दिया। ओके, अभी हम इसके बाद Lecture 2 करेंगे। Lecture 2 में मैं इसके आगे के क्वेश्चन सॉल्व कराऊंगा। मैंने आपको पहले ही बताया कि Algebraic Expressions and Operations on Them का सिर्फ एक प्रैक्टिस सेट बचा है, Practice Set 36। बाकी सारे प्रैक्टिस सेट मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। वीडियो जब खत्म होगा तो दो बॉक्सेस आएंगे यहाँ पे, ये बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक आएगा जिस पे आप लाइन वाइज जाके सारे प्रैक्टिस सेट के वीडियोस जो मैंने अपलोड किए हैं वो देख सकते हैं। आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करें, इसका लिंक अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप पर शेयर करें ताकि उनको भी ये वाला चैप्टर जो काफ़ी लोगों को बहुत डिफिकल्ट लगता है ईजी लगे। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम ऐसे ही सारे प्रैक्टिस सेट के डिटेल सोल्यूशंस अपलोड करते रहेंगे। इनफैक्ट हमने पार्ट टू मैथमेटिक्स पूरा अपलोड कर दिया है सेवन स्टैंडर्ड के लिए, और पार्ट वन में सिर्फ ये फाइनल चैप्टर बचा हुआ है। बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि जैसे मैं इसका Lecture 2 अपलोड करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन आए और आप कोई भी इंपॉर्टेंट लेक्चर मिस ना करें। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। Thank you so much for watching this video.